हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। आपकी फरमाइश थी कि आपको वीडियो चाहिए कि exam में क्या क्या सामान लेकर जाना है, तो बिल्कुल आपके लिए वही वीडियो आ चुकी है कि exam में क्या लेकर जाना। साथ में मैं यह भी बताऊंगा आपको कि क्या लेकर नहीं जाना है, ठीक है। एक्स्ट्रा जबरदस्ती क्यों ले जाएंगे, जो चीज़ मैं आपको मना करूंगा वो चीज़ मत ले जाइए, ठीक है। जो ज़्यादा जरूरी है बिल्कुल कंपलसरी है वो भी बताऊंगा कि जिसके बिना आपका काम चलेगा ही नहीं, ठीक है। कुछ एडिशनल चीजें अगर आप रखना चाहें तो रख सकते हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। क्या चीजें हमको ले जाना है exam में, क्या नहीं ले जाना है। बस अच्छे से पहले तो मेहनत कीजिए, ठीक है। बाकी सामान जो ले जाना है वो तो बात की बात है, बस आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरा हर चीज आपको पता चल जाएगा क्या ले जाना है क्या नहीं ले जाना है, ठीक है। अपने दोस्तों भाई बंधु जितने जो भी तैयारी कर रहे हैं, जो भी exam देने वाले हैं, उनको ये वीडियो आप जरूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को आपको लाइक करना है, इतना तो आप कर ही सकते हैं। हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपको लगातार पढ़ा रहे हैं, इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियो आप सभी के लिए अपलोड कर रहे हैं ना, तो आप सभी को इतना तो आप कर ही सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो हमारा टॉपिक था कि क्या क्या सामान लेकर हमको exam में जाना है, ठीक है, जो एकदम कंपलसरी है, ठीक है। तो क्या है देखिए, पहला सबसे जरूरी एडमिट कार्ड, इसके बिना आप exam दे ही नहीं सकते। तो एडमिट कार्ड आप सभी ने प्रिंट कर लिया, निकाल लिया ना एडमिट कार्ड। सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि हाँ मैंने सर एडमिट कार्ड प्रिंट कर लिया, ठीक है। नॉर्मल प्रिंट भी कर लीजिए, कलर प्रिंट कर लें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। तो ये देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसके बाद आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड, आधार कार्ड रख लीजिए अपनी आइडेंटिटी के लिए, पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड, ठीक है। या और कुछ भी रख सकते हैं, डोमिसाइल होगा वो रख लीजिए, या कुछ और होगा तो अपना रख सकते हैं, ठीक है। चलिए हो गया आधार कार्ड, मैं बता रहा हूं आपको, एडमिट कार्ड, आधार कार्ड और पेन, दो पेन रखिए ना, एक नहीं। और वो जो पेन आप ले जाएंगे, ठीक है, वहां पेन उसको आप यूज कर लीजिए ना, क्योंकि वहां जाके आप अचानक से स्टार्ट करेंगे, हो सकता है कभी चले ना, या फिर अचानक से उसकी इंक निकल जाती है, फिर पेपर गंदा हो जाएगा ना आपका ओएमआर सीट, तो इसको ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो जो पेन आप ले जाने वाले हैं उसको आज से यूज करना स्टार्ट कर दीजिए, ऐसा भी नहीं कि पूरा यूज कर दीजिए, थोड़ा यूज करना स्टार्ट कर दीजिए कि वो नॉर्मल यूज में रहे, ठीक है ना। ये चीज याद रखिए, ये तीन चीज एकदम बिल्कुल बिल्कुल कंपलसरी, ये चीज के बिना आपका क्या exam होगा ही नहीं, समझिए, ठीक है। एडमिट कार्ड नहीं ले जाएंगे तो आपको exam नहीं दिया जाएगा, पहचान पत्र जरूरी है और पेन तो ले जाना है, ठीक है, पेन आपको ले जाना है। तो मैं आपको बोल रहा हूं कि दो ब्लैक पेन, ठीक है, ठीक है, ब्लैक पेन यहाँ पे आप ब्लू और ब्लैक दोनों ऑप्शन रहता है, ब्लैक ले जाइए क्योंकि ओएमआर सीट जो होती है अच्छे से रिकॉग्नाइज करती है ब्लैक पेन को, ठीक है। ऐसा नहीं है दोनों हो जाएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं ब्लैक ले जाइए दो, ठीक है ना, ये हो गया, ठीक है। अब बाद में कुछ एडिशनल चीजें देखिए, जैसे आप कुछ बच्चों का डाउट होता है कि हमको स्कूल ड्रेस पहन के जाना है या नहीं, जूते पहन के जाना नहीं है। देखिए अगर आप exam देने जा रहे हैं स्कूल ड्रेस में है, ठीक है, जूते पहने हुए, तो ये तो अच्छी बात है ना, मतलब स्कूल के ड्रेस में आप प्रॉपर स्टूडेंट लग रहे हैं, ठीक है, एक अच्छी बात है ना ये तो।
ठीक है, और अच्छा लगेगा अगर अगर मान के चलिए गंद, गंदे हैं कपड़े, ठीक है, तो नहीं पहन रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पहने तो बहुत अच्छा है, ठीक है ना। चलिए ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। साथ में आधार कार्ड के बारे में मैंने आपको बता दिया, आधार कार्ड ले जाइएगा। एडमिट कार्ड बहुत ज़्यादा जरूरी है, सब प्रिंट करके रखिए, ठीक है, सब डाउनलोड कर लीजिए, प्रिंट कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है आपको कि सभी ने प्रिंट कर लिया या नहीं, ठीक है, सभी को बताना है कि सभी ने एडमिट कार्ड प्रिंट कर लिया है कि नहीं। अब लास्ट डेट पे नहीं छोड़ना है आपको, लास्ट में कुछ भी दिक्कत हो जाए, ओपन ही ना हो साइट, तो आपको फिर दिक्कत होगी ना, इसीलिए आप पहले से एडमिट कार्ड प्रिंट करा के रखिए, ठीक है। अब घड़ी, घड़ी की बात होती है कि हमको घड़ी ले जानी है नहीं, ठीक है। लास्ट में आपको बताऊंगा क्या क्या चीजें नहीं ले जानी है, ठीक है, लास्ट में आपको बता दूंगा। देखिए नॉर्मल घड़ी है आपके पास तो ले जाइए, डिजिटल घड़ी आपको नहीं ले जानी है, ठीक है ना, डिजिटल घड़ी नहीं ले जानी है आपको। पानी बॉटल एक रख लीजिए, ट्रांसपेरेंट बॉटल रख लीजिए, तो अगर हाँ पानी रख लीजिए, पानी बॉटल आप रख सकते हैं। अगर आप मान के चलिए ले जा रहे हैं आप, उन्होंने मना कर दिया कि पानी बॉटल मत लाइए, ठीक है, तो रख दीजिएगा बाहर, क्या दिक्कत है, लेके पानी बॉटल ले जा सकते हैं आप, ठीक है। साथ में देखिए घड़ी की बात करें, अगर घड़ी नहीं भी ले जा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आप जहां जिस रूम में रहेंगे वहां दीवार में दीवार घड़ी लगी हुई होती है ना। चलिए आगे देखिए, आप पेन तो आपको मैंने बताया दो ब्लैक पेन ले जाना है, ठीक है, राइटिंग पैड, ठीक है, exam पैड, राइटिंग पैड। आपको अगर देखिए क्या होता है, कई बार जो आपकी जो बेंच रहता है, ठीक है, वो क्या टूटा रहता है या फिर कई बार तो, लेकिन आप ये लेके चले जाइए, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप राइटिंग पैड लेके जाइए। अगर उन्होंने मना किया कि नहीं रख सकते तो वहां पे आप बाहर रख दीजिएगा उसको, ठीक है ना, उसको बाहर कर दीजिएगा। अगर नॉर्मल अगर बोले अलाउ कर दें तो फिर रखे रहिएगा, और अच्छी बात है, ठीक है, तो इसको लेके जा सकते हैं। देखिए एकदम साफ सुथरा, इसमें ऐसा ना हो कि कुछ लिखा विखा रहे ज़्यादा, नॉर्मल साफ सुथरा रहे, इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो राइटिंग पैड हो गया। अब देखिए आपको मैं बताऊंगा क्या क्या सामान आपको लेकर नहीं जाना है, ठीक है। पेंसिल बिल्कुल नहीं ले जाना है, क्योंकि आपको पेन से मैंने बताया पेंसिल नहीं ले जाना है, वहां पे साफ साफ लिखा हुआ है पेंसिल बिल्कुल अलाउ नहीं है, ठीक है। डिजिटल वॉच नहीं ले जाना, अलग से कोई कोई भी आपको अलग से जैसे कागज अलग से नहीं ले जाना, जैसे आपके पास एडमिट कार्ड रहेगा, ठीक है, और आधार कार्ड रहेगा, उसको छोड़ के कोई भी आर्टिकल आपको नहीं ले जाना, तो ये चीजें नहीं ले जानी, ठीक है। पेंसिल नहीं ले जानी है, कोई अलग से आर्टिकल नहीं ले जाना है। डिजिटल डिवाइस जो है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बिल्कुल नहीं जाना है, इलेक्ट्रॉनिक घड़ी नहीं ले जानी है, ये सभी, ठीक है। और कुछ कुछ कंडीशंस हैं देखिए, क्योंकि आपका जो आप exam देने जा रहे हैं, आपका exam कोई और देने जाएगा तो इस कंडीशन में आपको खास कर दिया जाएगा। ये सब तो नियम जो है, इंस्ट्रक्शन है, वो तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, ठीक है। इंपर्सनेशन नहीं चलेगा इसमें, ये सब नियम कानून आपको बता चुका हूँ, क्या क्या लेकर जाना है, कंपलसरी क्या क्या है, ये सब भी बता दिया। तो ध्यान से अच्छे से आपको पढ़ाई करनी है और अच्छे से exam में परफॉर्म करना है, ठीक है। सामान ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है, ये तो आपको बता दिया। ओ एम आर सीट भरने की वीडियो अपलोड कर दी जा चुकी है, तो एम आर सीट आपको अच्छे से ध्यान से भरना है, ठीक है। पेन का यूज करते रहें ताकि वो वहाँ पर नॉर्मल यूज हो जाए, ऐसा नहीं कि पहली बार यूज कर रहे हैं तो वहाँ पर पता चला इंक निकल गया या चल ही नहीं रहा है, ऐसा ना होना, ठीक है। नॉर्मल उसको जनरल यूज में ले आए। साथ में मैं आपको बताऊं, आप जिस तरीके से अभी तैयारी कर रहे हैं, आपके भाई बंधु हों जो नेक्स्ट ईयर यानी 2025 में exam देंगे, तो उनके लिए नया बैच लॉन्च कर दिया गया है, नवोदय अल्फा बैच फाइव, जिसमें अगर आप पाँच फरवरी से पहले पहले इनरोल कर लेते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये की विशेष डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। पाँच सौ रुपये विशेष डिस्काउंट पाने के लिए आपको new five hundred coupon code apply करना पड़ेगा। उसी प्रकार सैनिक अल्फा बैच फोर।
ठीक है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं सत्रह जनवरी से, लेकिन अगर आप दस फरवरी से पहले पहले अगर इसमें इनरोल कर लेते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का विशेष डिस्काउंट मिलेगा, उसके बाद आपको यह डिस्काउंट नहीं मिलेगा, ठीक है। बहुत ही अच्छे ढंग से अभी वाले बच्चों को पढ़ाया गया, इससे भी और ज़्यादा, क्योंकि अब तो धीरे धीरे लेवल बढ़ता ही जाएगा ना, क्योंकि हम पिछले पाँच से छः साल से लगातार पढ़ा रहे हैं तो ज़्यादा चीज़ें, ज़्यादा एडिशनल फीचर के साथ हम यह बैच लेकर आए हैं नवोदय अल्फा और सैनिक अल्फा। तो new 500 coupon code apply करके आप पाँच सौ रुपये की विशेष छूट पा सकते हैं। साथ में इस बार जो बच्चे कंबाइंड तैयारी करना चाहते हैं, नवोदय विद्यालय की भी और सैनिक स्कूल की भी तैयारी, ठीक है, साथ में तैयारी करना चाहते हैं, दोनों exam देना चाहते हैं, उनके लिए हमारा बैच है अर्जुन बैच। तो अर्जुन बैच में इनरोल करके आप कंबाइंड तैयारी करा सकते हैं, ठीक है ना। याद रखिए डेट आपको इनरोल कर लेना है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। लिमिटेड बिल्कुल सीट है, जो बच्चे पहले इनरोल कर लेंगे उनको बहुत अच्छे ढंग से आ जाएगा, लिमिटेड सीट है ना, याद रखिए इसमें। तो डेट जो मैंने आपको बताया, अगर आप डिस्काउंट ऑफर का फायदा उठाना चाहते हैं तो उस डेट से पहले इनरोल आप सभी कर लीजिए, ठीक है। साथ में इस साल के बच्चों के लिए 50 मॉक टेस्ट है, 25 मॉक टेस्ट है। 50 मॉक टेस्ट का समय नहीं रह गया मुझे भी लग रहा है, ठीक है। 25 मॉक टेस्ट में कुछ मॉक टेस्ट दीजिए, अगर नहीं मॉक टेस्ट में इनरोल कर पा रहे हैं तो कम से कम फ्री डेमो टेस्ट दे के देखिए। उसी बाद सैनिक स्कूल के लिए अभी तो उनके पास समय है, सैनिक स्कूल वाले बच्चों के लिए तो ट्वेंटी मॉक टेस्ट में इनरोल जरूर करें और अच्छे से मेहनत करें, क्योंकि लास्ट समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत है। मॉडल पेपर है, उसमें उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। सैनिक स्कूल वाले बच्चों के लिए 25 परसेंट का ऑफ है, exam उनका 28 जनवरी को है। साथ ही नवोदय विद्यालय वाले जितने भी कोर्स हैं उसमें हम कितना 50 परसेंट का ऑफ दिया है, exam 50 coupon code apply कर सकते हैं। करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाके द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल कीजिए, वहां से मॉक टेस्ट ओपन कीजिए, डेमो टेस्ट ही देखिए, देखिए कम से कम इंस्टॉल कीजिए और डेमो टेस्ट दीजिए। डेमो टेस्ट में भी आपका क्या आ जाएगा, रैंक आ जाएगी, जितने बच्चों ने टेस्ट दिया उसमें आपकी रैंक क्या है, ठीक है, आपके कितने नंबर आ रहे हैं, कितना समय लिया, कौन सी ग्रेड है, ठीक है, सब कुछ यहाँ दिख जाएगा, किस बच्चे ने टॉप किया, साथ में सॉल्यूशन दिख जाएगा, किस सब्जेक्ट में स्ट्रांग है, किसमें वीक, कौन सा क्वेश्चन सही हो रहा है, कौन सा गलत, सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं, है ना। साथ में उसका सॉल्यूशन मिलेगा, यहाँ घड़ी की सुई चलती रहेगी ताकि आपको टाइम पता चले मैथ्स को कितना समय देना है, मेंटल एबिलिटी कितना समय देना है, लैंग्वेज अगर सैनिक की बात करें तो जीके जीआई मैथ्स लैंग्वेज में अलग अलग कितना समय हमको डिवाइड करना है, ढाई घंटे का समय मिलता है सैनिक में, उसको कैसे डिवाइड करें कि हमारे पूरे क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, है ना। चलिए, जिन बच्चों ने अभी तक द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर ले ताकि इन्फॉर्मेशनल वीडियो और पढ़ाई से रिलेटेड सब वीडियो आपके पास सबसे पहले आ सके, आपके नोटिफिकेशन आए, आप अपनी समय की बचत करें सबसे पहले देखकर, ठीक है। द्रोण स्कूल के टेलीग्राम चैनल को भी आप सभी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर जाके आप सभी को एक बात याद रखना, जैसे ही exam हो आपको पीडीएफ बनाकर हमारे हेल्पलाइन नंबर या फिर आप समझिए टेलीग्राम ग्रुप में आप सभी को क्वेश्चन पेपर पीडीएफ बना के सेंड करना है ताकि सबसे पहले हम आपको सॉल्यूशन बताएं। जैसे ही आपका exam कंप्लीट हो रहा है आपको जुड़ जाना है, बिल्कुल सटीक सॉल्यूशन आपको बताया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में आपको मैंने बता दिया है कि किस तरीके से आपको क्या सामान लेकर जाना है, किस तरीके से exam हॉल में जाना है, और समय से पहले पहुंच जाइए थोड़ा तो कोई दिक्कत नहीं, बात पहुंचने क्या मतलब समय से आधा घंटे पहले पहुंच जाएंगे तो क्या ही दिक्कत ना, ठीक है। और एक दिन पहले आप अगर आपके आसपास हो तो एक बार एग्जामिनेशन सेंटर देख के आ जाइए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देख के आ जाएंगे तो अच्छी बात रहेगी। वहां पर ऐसा ना हो कि आप जा रहे हैं आपको मिल ही नहीं रहा है, ऐसा मत कीजिए, क्योंकि इतनी मेहनत की आपने तो थोड़ा आधे घंटे पहले चले जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। साथ में अभी आपको मैंने नए बैच से रिलेटेड जानकारी दी और मॉक टेस्ट से रिलेटेड जानकारी दी। अगर उससे रिलेटेड कोई दिक्कत आ रही हो इनरोल करने में तो आप हमारे helpline number six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। अभी सभी को अच्छे से पढ़ाई करनी है, हर प्रकार के वीडियो आपको मिल रहे हैं, मैथ्स, मेंटल एबिलिटी, लैंग्वेज, ठीक है, हर वीडियो मॉडल पेपर लगातार सॉल्व करा जा रहे हैं आपके लिए। जितना कुछ किया जा सकता है सब कुछ किया जा रहा है, बस आपको अब अच्छे से मेहनत करनी है, लास्ट समय में घबराना नहीं है, हार नहीं माननी है, अच्छे से मेहनत करते चलिए, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट वीडियोस लगेंगे हम आपके लिए जरूर अपलोड करेंगे, ठीक है। वीडियो को आप सभी को लाइक करना है, कमेंट बॉक्स में आपको लिख कर बताना है किन किन बच्चों ने क्या है अपना जो एडमिट कार्ड है वो प्रिंट करवा लिया, किन किन बच्चों का, जिसका भी बचा होगा आज ही करवा लीजिए, ठीक है, कल पे नहीं छोड़ना है हमको, आज ही करवा लीजिए ताकि exam हॉल में जाते जाते पहले से अपने जितने जो सामान ले जाना है उसको रेडी रखें, है ना। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।